नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नया फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं trai यानी telecom regulatory authority of India के बारे में बताऊंगा। दोस्तों आपको पता है trai को पूरे टेलीकॉम सेगमेंट का वॉचडॉग कहा जाता है, मतलब टेलीकॉम सेगमेंट के अंदर जो भी कुछ चीज़ होते हैं वो मेनली trai के निर्देश के अंदर ही होते हैं। दोस्तों trai की अगर मैं बात करता हूं तो recently Vodafone Idea company TRAI को ये कंप्लेन किया था कि एयरटेल और रिलायंस जो ये जो दो कंपनी है जो अपने 5G सर्विसेज को यहाँ पर भारत के डिफरेंट सिटीज़ के अंदर ऑलरेडी लॉन्च कर दिया है, जैसे रिलायंस जो भारत के ऑलमोस्ट 4500 सिटी और एयरटेल 3000 से भी ज़्यादा सिटी के अंदर अपने 5G सर्विसेज को लॉन्च कर दिया है। तो वैसे एक जगह के अंदर Vodafone Idea कंपनी में लिए कंप्लेन किया था कि ये जो दो कंपनी है ये दो कंपनी बिल्कुल भी सही काम नहीं कर रहा है, जो नॉर्मली टेलीकॉम नियम है उसका उल्लंघन कर रहा है, क्योंकि वो फ्री में अनलिमिटेड 5G यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा है। उसके बाद trai की तरफ से छानबीन चालू किया गया था, सिर्फ एयरटेल और रिलायंस जो कंपनी के ऊपर भी नहीं, Vodafone Idea और बीएसएनएल कंपनी के ऊपर भी ये छानबीन जो वो यहाँ पर चला। लेकिन फाइनली trai यानी telecom regulatory authority of India काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज्ड है कि क्या करना चाहिए उन्हें। इसके बारे में पूरा डिटेल्स इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, तो अगर आपको इसके बारे में जानना है तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। आइए वीडियो को शुरू करते हैं, आशा करते हैं वीडियो जो आपको काफी पसंद आने वाला है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा अनाउंसमेंट, आपके चैनल Tech Scan के ऊपर चल रहा है एक मेगा गिव है जहां पर आपको मिलने वाला है एक ब्रांड न्यू आईफोन 12। गिव के अंदर किस तरीके से पार्टिसिपेट करना है अगर आपको जानना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर पहला लिंक आपको गिव वाला वीडियो का लिंक मिल जाएंगे, उस वीडियो को देखो, टर्म्स एंड कंडीशन को फॉलो करो और गिव के अंदर पार्टिसिपेट करो। चलिए वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं। दोस्तों telecom regulatory authority of India की तरफ से इससे पहले बताया गया था कि ये जो अनलिमिटेड का प्रोसीजर है ये सबसे पहले कौन सा कंपनी स्टार्ट किया था, और उनको ये मिला सबसे पहले अनलिमिटेड सर्विस देना स्टार्ट किया था Vodafone Idea यानी VI company. Vodafone Idea company अपने पोस्टपेड सेगमेंट के अंदर दो ऐसे प्लान अभी भी प्रोवाइड कर रहे हैं जिसके अंदर लोगों को अनलिमिटेड इंटरनेट यहाँ पर मिल रहा है, 4G इंटरनेट यहाँ पर मिल रहा है। उसी के साथ VI कंपनी अपने हर एक प्लान के साथ हीरो अनलिमिटेड का बेनिफिट्स देते हैं जिसके अंदर ब्रिंजल नाइट का एक ऑफर प्रोवाइड करते हैं। रात के 12 बजे से सुबह के 6 बजे के बीच हर एक यूजर्स को अनलिमिटेड 4G डेटा यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है। तो यहाँ पर Vodafone Idea कंपनी अपने सर्विसेज के साथ अनलिमिटेड 4G प्रोवाइड कर रहे हैं। अगर मैं बीएसएनएल की बात करता हूँ तो कुछ दिन पहले तक बीएसएनएल कंपनी की तरफ से 398 रुपये वाले प्लान को प्रोवाइड किया जा रहा था जिसके अंदर अनलिमिटेड इंटरनेट प्रोवाइड किया जा रहा था कस्टमर्स को। तो बीएसएनएल भी यहाँ पर अनलिमिटेड इंटरनेट प्रोवाइड कर रहा है। लेकिन अगर मैं एयरटेल और रिलायंस जो दो कंपनी की बात करता हूँ तो 4G सेगमेंट के अंदर ये दो कंपनी के अंदर ऐसा कोई भी प्लान नहीं है जिसके अंदर अनलिमिटेड इंटरनेट मिलते हैं। अभी देखिए रिलायंस जो सो पहले से ही वेलकम ऑफर के तहत आपको अनलिमिटेड 5G इंटरनेट प्रोवाइड कर रहा है। तो रिलायंस जियो के ऊपर क्या कुछ चीज़ लिया जाएगा वो तो trai के ऊपर डिपेंड करते हैं। लेकिन अगर मैं एयरटेल की बात करता हूँ तो उनकी तरफ से जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल क्लियर कर दिया गया था।
एयरटेल की तरफ से शुरुआत में जब 5G सर्विसेज को लॉन्च किया गया तो एयरटेल की तरफ से कहा गया कि आप जो 4G प्लान यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल डेली आपको दो जीबी करके डेटा मिलते हैं, वही डेली दो जीबी डेटा आप 5G स्पीड के ऊपर यूज़ कर सकते हैं जब आप 5G एरिया के अंदर रहते हैं। लेकिन उसके बाद एयरटेल ये नोटिस किया कि कस्टमर्स 5G एरिया के होने के बावजूद अपने सर्विसेज को 4G के ऊपर यूज़ कर रहे हैं। तो एयरटेल ने क्या सोचा कि जब आप 5G यूज़ करेंगे तो इंटरनेट का स्पीड काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं, जिस कारण से डेटा कंजप्शन जो वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट ऑफ होते हैं। और इसी कारण से एयरटेल कंपनी की तरफ से अनलिमिटेड 5G को यहाँ पर दे दिया गया। लेकिन दोनों कंपनी के अंदर एक क्राइटेरिया रखा गया था कि अगर कस्टमर्स को अनलिमिटेड 5G लेना है तो मंथली 239 या उससे ऊपर वाला रिचार्ज यहाँ पर करना होगा। ये टर्म्स एंड कंडीशन दिया गया है। इसका मतलब अगर किसी को अनलिमिटेड 5G यूज़ करना है तो 239 या उससे ऊपर वाला रिचार्ज उन्हें करना होगा। मतलब कंपनी कस्टमर से पैसे ले रहा है। जिस तरीके से Vodafone Idea कंपनी के अगर मैं पोस्टपेड की बात करता हूँ तो उनसे भी पैसे लिया जा रहा है अनलिमिटेड डेटा देने के लिए। बीएसएनएल की तरफ से भी अनलिमिटेड डेटा देने के लिए पैसे लिया जा रहा है। हालांकि बाद में बीएसएनएल इस प्लान को चेंज करके एक सौ बीस जीबी डेटा कर दिया। लेकिन यहाँ पर अनलिमिटेड नहीं दे सकते एक टेलीकॉम कंपनी। इसका जो रूल्स है, trai का ये कहना है कि टेलीकॉम सेगमेंट के अंदर ऐसा कहीं पर भी लिखा नहीं हुआ है कि मेनली कोई एक पर्टिकुलर कंपनी अनलिमिटेड अगर इंटरनेट प्रोवाइड करते हैं तो वो मेनली रूल्स के खिलाफ है या रूल्स को वो उल्लंघन कर रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कंपनी अगर चाहे अनलिमिटेड देना वो यहाँ पर दे सकते हैं, लेकिन उसके लिए उन्हें चार्ज भी करना होगा। इसका मतलब लोग अगर पैसे देकर कोई अनलिमिटेड प्लान यहाँ पर ले रहे हैं तो वो ले सकते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि फ्री में लोगों को अनलिमिटेड दिया जा रहा है। शुरुआत में 2016 साल के अंदर जब जियो यहाँ पर आया था तब विदाउट एनी रिचार्ज जियो अपने कस्टमर्स को अनलिमिटेड 4G डेटा दे रहा था। तो वो जो पर्टिकुलर चीज़ था वो टेलीकॉम रूल्स के खिलाफ है, क्योंकि वहाँ पर कस्टमर से पैसे नहीं लिया जा रहा था। लेकिन अभी के टाइम के अंदर कस्टमर से पैसे लिया जा रहा है, 239 मिनिमम रिचार्ज उन्हें करना होगा, उसके ऊपर ही वो मेनली अनलिमिटेड 5G भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर trai काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज है कि भाई हम करें तो करें क्या। हालांकि trai की तरफ से टेलीकॉम कंपनी को ये बताया गया था कि आप एक काम करो, अनलिमिटेड ये जो शब्द है इसे आप हटा दो। जैसे ब्रॉडबैंड के अंदर होते हैं अनलिमिटेड डेटा आपको कहा तो जाता है, लेकिन वहाँ पर डेटा आपको दिया जाता है तीन हज़ार तीन सौ जीबी। ठीक सिमिलर तरीके से एक पर्टिकुलर बंदे को 500 या 600 जीबी का डेटा कैप आप कर दो कि 500 या 600 जीबी आप यूज़ कर सकते हैं मेनली जब आप 5G सेगमेंट के अंदर आएंगे। तो इससे क्या होंगे, ये जो अनलिमिटेड का कॉन्सेप्ट है ये चला जाएगा, कस्टमर्स को अनलिमिटेड भी मिलेंगे, 500-600 जीबी डेटा एक महीने के अंदर मोर देन एनफ होते हैं, तो वहाँ पर एक तरीके से अनलिमिटेड उन्हें मिलेंगे और अनलिमिटेड सब भी यहाँ पर नहीं होंगे। तो ये जो प्रॉब्लम्स है ये क्लियर हो जाएंगे, ये प्रॉब्लम्स यहाँ पर नहीं रहेंगे। उसी के साथ साथ trai का ये इंटेंशन बिल्कुल भी नहीं है कि टेलीकॉम कंपनी जो अनलिमिटेड डेटा यहाँ पर प्रोवाइड करे उसे बंद किया जाएगा, क्योंकि देखिए अभी जो टाइम चल रहा है एक ट्रांजिशनल पीरियड चल रहा है। लोग फोर जी यूज़ करते थे, उसके बाद 5G के ऊपर शिफ्ट कर रहे हैं। अभी ऐसे एक टाइम के अंदर अगर 5G के ऊपर भी ऐसा लिमिटेशन दे दिया जाए तो कस्टमर 5G के ऊपर शिफ्ट करना नहीं चाहेंगे। तो ये जो ट्रांजिशनल पीरियड है इसे कस्टमर्स 4G से 5G के ऊपर ट्रांसफर करने के लिए काफ़ी ज़्यादा हिचके जाएंगे और ये telecom regulatory authority of India बिल्कुल भी नहीं चाहते। trai की तरफ से या इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से ये कहा जाता है कि मेनली जो मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी वो भारत के 75% से भी ज़्यादा फ़ोन्स जो वो 5G के ऊपर लॉन्च करे, 5G को ज़्यादा बूस्ट करने के बारे में डिफरेंट टाइप ऑफ काम यहाँ पर किया जा रहा है। और ऐसे एक टाइम के अंदर अगर ऐसा लिमिटेशन यहाँ पर दे दिया जाता है तो आने वाले टाइम के अंदर कस्टमर्स जो है वो 5G के ऊपर जाना पसंद भी नहीं करेंगे। तो इस चीज़ को गवर्नमेंट बिल्कुल भी नहीं चाहते। तो ओवरऑल trai की तरफ से फाइनल डिसीजन क्या कुछ लिया जाता है वो अभी देखने वाली बात है, लेकिन अभी trai का जो कंडीशन है वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज्ड है। trai ये सोच नहीं पा रहा है कि इसके अगेंस्ट क्या कुछ स्टेप लिया जाए, क्योंकि वो डायरेक्टली उल्लंघन भी नहीं कर रहा है, उसी के साथ साथ अनलिमिटेड एकदम फ्री में अनलिमिटेड 5G दे रहा है ऐसा भी नहीं है, और अनलिमिटेड दे भी रहा है। तो <laughs> काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न वाली बात है। आपको क्या लगता है क्या करना चाहिए, आप comment सेक्शन पर comment करके ज़रूर बता सकते हैं। यही सारा अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आया, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगा ऐसे कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।